सत्र चल रहा है भागवत का, जहां हम लोग पुरंजन की कथा नारद मुनि से सुन रहे हैं। पुरंजन वास्तव में हम लोग हैं, हमारी स्थिति को पुरंजन बताता है। प्रकार एक जीवात्मा देह में बंधित हो जाता है, उसकी कथा नारद मुनि बता रहे हैं। तो अभी तक आप लोगों ने पढ़ा किस प्रकार पुरंजन एक स्थान ढूंढ रहा था कि मैं कहाँ रहूं, और उसके साथ उसका दोस्त था जो कौन है? परमात्मा। पुरंजन जीव को बताता है और उनका दोस्त अभिज्ञता वो है परमात्मा। और इस दोस्त की मदद से या इस दोस्त के साथ चलते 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 पुरंजन को एक नगर मिला। इस नगर के नौ दरवाजे थे। ये नगर क्या है? हमारा शरीर। और उस अब नगर का वर्णन अलग अलग माध्यम से कर रहे हैं, किस प्रकार वो नगर सुसज्जित है, किस प्रकार वो अलग अलग उसमें नदियां हैं और नहर है और ये है और वो है, इस तरह अलग अलग बताया जा रहा है। श्लोक संख्या उन्नीस से आगे। नानारण्य मृगव्रतै अनाबाधे मुनिव्रतै आहुतं मन्यते पंथो जत्र कोकिल कूजितै। रंगनी प्रिय माता जी।
हरे कृष्ण। ऐसे वातावरण में वन के पशु भी मुनियों के समान ही अहिंसक एवं ईर्ष्याहीन हो गए थे, अतः वे किसी पर आक्रमण नहीं करते थे। वही यही नहीं, सर्वत्र कोयलें कूज रही थी। उस रास्ते से निकलने वाले किसी भी पथिक को मानो सुंदर उद्यान में विश्राम करने का निमंत्रण दिया जा रहा हो। हरे कृष्ण।
तो ये शरीर की और उपमाएं बता रही हैं। तात्पर्य आरती माता जी।
स्त्री तथा बच्चों से भरा पूरा शांत परिवार वन के शांत वातावरण के सदृश है। बच्चों की तुलना अहिंसक पशुओं से की गई है। कभी कभी स्त्रियां तथा बच्चों को स्वजनाख्या दस्यु कहा जाता है, जिसका अर्थ है स्वजनों के नाम से लुटेरे। मनुष्य सख्त परिश्रम करके धन कमाता है, किंतु उसकी पत्नी तथा बच्चों द्वारा उसका धन उसी प्रकार हथिया लिया जाता है जिस प्रकार जंगल के रास्ते जाने वाले व्यक्ति को चोर तथा लुटेरे लूट लेते हैं। फिर भी परिवार के भीतर पत्नी तथा बच्चों की यह धमा चौकड़ी पारिवारिक उद्यान में कोयल की कूक के समान प्रतीत होती है। ऐसे वातावरण द्वारा आमंत्रित होकर मनुष्य जो आनंदमय पारिवारिक जीवन बिताता है, अपने परिवार को हर हाल पर अपने साथ रखना चाहता है। हरे कृष्ण।
तो कितना सुंदर शिक्षा दे रहे हैं प्रभुपाद, बता रहे हैं जैसे ये पुरंजन के नगर में सुंदर कोयल इत्यादि हिंसा रहित प्रतीत होती थी और सुंदर रूप से गा रही हैं, मानो सबको आकर्षित कर रही हो कि आओ आप भी हमारे नगर में रहो। उसी प्रकार से हमारा शरीर भी, हमारा परिवार भी नित्य हमें आकर्षित करता रहता है कि नहीं, ये भौतिक संसार में ही रहो। पांचवें स्कंद में हम लोग एक अध्याय पढ़ेंगे, the forest of material attachment. उस अध्याय में बताया किस प्रकार पारिवारिक जीवन की तुलना एक जंगल से की गई और उस जंगल में डाकू कौन है? डाकू है परिवार वाले। <laughs> परिवार वाले डाकू क्यों बताए हैं? क्योंकि जितना धन, जितने समय, जितना सामर्थ्य हमारे पास रहता है, सब परिवार वाले ले लेते हैं। इसीलिए यहाँ पर प्रभुपाद उदाहरण दे रहे हैं, दस्यु के समान, डाकुओं के समान परिवारजन समय, सामर्थ्य, शक्ति सब चुरा लेते हैं और भगवत भक्ति के लिए थोड़ा भी समय नहीं मिलता। इसीलिए ये शरीर के प्रति अनासक्ति धीरे धीरे आनी चाहिए। यच्छया आगतं तत्र ददर्शा प्रमदा उत्तमां भृतै दशम दशभि आयन्तीम एक एक शतनायकै। रानू माता जी पढ़िए।
उसी अध्याय के आधार में विचार करना हेतु राजा पुरुषोत्तम ने अचानक एक पुत्र स्त्री, सुंदर स्त्री देखी जो आनंद आनंद से ही चली आ रही थी। उसके साथ दस नोक नोक थे और प्रथम नौकर के साथ सो सेतु पत्नी थी।
इस तरह जब वो अब नगर में भ्रमण कर रहा है, अब नगर को चलायमान करने का संकल्प कर रहा है, तो उसको एक स्त्री वहां पर देखी। ये स्त्री कलुषित चेतना है और इस स्त्री के साथ दस नौकर और प्रत्येक नौकर के साथ सैकड़ों पत्नियां। ये कौन कौन है हम लोग आगे देखेंगे। नमिता माता जी।
शरीर की उपमा सुंदर उद्यान से दी जा चुकी है। युवा अवस्था में काम वासना जागृत होती है और स्त्री के साथ सहवास करने हेतु बुद्धि अपनी अपनी कल्पना के अनुसार उन्मुख होती है। प्रत्यक्ष रूप से ना सही बुद्धि या कल्पना के द्वारा प्रत्येक स्त्री या पुरुष विपरीत लिंग की खोज में रहता है। बुद्धि मन को प्रेरित करती है और मन दसों इंद्रियों को वश में करता है। इसमें से पाँच तो ज्ञानेन्द्रियाँ हैं और पाँच कामेंद्रियाँ हैं। प्रत्येक इंद्रियाँ ना जाने कितनी इच्छाओं पूरी करने की चाह रखती हैं। ऐसी स्थिति में इस शरीर की तथा शरीर के स्वामी पुरंजन की जो शरीर के भीतर बसा है। हरे कृष्ण।
तो प्रभुपाद कितने करुणावान हैं। प्रभुपाद को पता है कि हम लोग पूरी कहानी सुनने के लिए प्रतीक्षा नहीं करेंगे, बीच में ही क्लास छोड़ देंगे, बीच में ही गच्छा मार देंगे। इसलिए प्रभुपाद इंतजार ही नहीं कर रहे हैं। नारद मुनि तो बाद में बताने वाले हैं कि कौन पुरंजन है, कौन बुद्धि है, कौन ये नगर है, लेकिन प्रभुपाद इतने कृपावान है, प्रभुपाद को पता है ये लोग आज आए हैं, कल का भरोसा नहीं। इसलिए प्रभुपाद हर तात्पर्य में बता रहे हैं कि कौन क्या है। तो यहाँ पर बता रहे हैं किस प्रकार ये कलुषित बुद्धि और इसके अधीनस्थ ये दस इंद्रियाँ, पंच ज्ञानेन्द्रियाँ, पाँच कर्मेंद्रिय, ये दस जो नौकर हैं वो कौन है? ये कर्मेंद्रियाँ और ज्ञानेन्द्रियाँ है। और इनकी सैकड़ों पत्नियाँ कौन है? हर इंद्रिय की अनेक अनेक इच्छाएँ हैं जिनको पूरा करने में वो इंद्री लगी रहती है। आशा पाश शत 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 मतलब सैकड़ों सैकड़ों इच्छाएँ हर इंद्रिय की रहती है। तो उस प्रकार ये, आ, ये युवती के साथ पुरंजन की भेंट हुई। और क्या है साथ में? पंच पंचशीर्ष अहिना गुप्तान प्रतिहारेण सर्वता अन्वेषमाणाम ऋषभम अप्रोढ़म कामरूपिणीम। अक्रूर प्रभु।
दंडवत प्रणाम प्रभु जी। यह स्त्री पाँच फनों वाले एक सर्प द्वारा चारों ओर से रक्षित थी। वह अत्यंत सुंदर तथा तरुणी थी और उपयुक्त पति खोजने हेतु अत्यधिक उत्सुक प्रतीत हो रही थी। हरे कृष्ण प्रभु।
और इसके साथ क्या है? उसके पीछे एक सर्प है जिसके पाँच फण हैं और उस सर्प को आ, रक्षा के लिए बनाया गया है। ये तरुणी के साथ हमेशा ये सर्प रहता है। ये सर्प कौन है? सर्प प्राण है। ये प्राण शक्ति पाँच प्राणवायुओं से बनती है। इन पाँच फणों का मतलब है वो पाँच, पाँच वायु वाली, पाँच वायु वाली प्राण। तात्पर्य प्रफुल्ल प्रभु।
जीव के शरीर में जरूर जीव के शरीर के भीतर प्राण शक्ति के रूप में पाँच प्रकार की वायु प्राण, अपान, व्यान, समान तथा उदान कार्य करते हैं। प्राण की तुलना सर्प से की गई है।
क्योंकि सर्प केवल हवा पीकर जीवित रह सकता है। वायु द्वारा ले जाए गए प्राण के को प्रतिहार या अंग रक्षक के रूप में वर्णित किया गया है। प्राण के बिना कोई एक पल भी जीवित नहीं रह सकता। वास्तव में सारी इंद्रियां प्राण के अधीन कार्य करती हैं। वह स्त्री जो बुद्धि की प्रतीक है, पति की तलाश में थी। इससे पता चलता है कि बुद्धि चेतना के बिना कार्य नहीं कर सकती। सुंदर स्त्री जब तक उपयुक्त पति द्वारा रक्षित नहीं होती, तब तक वह व्यर्थ है। बुद्धि को सदैव नवीन रहना चाहिए, इसीलिए यहाँ प्रौढ़ तरुणी शब्द प्रयोग प्रयुक्त किया गया है। भौतिक भोग का अर्थ है रूप, रस, गंध, शब्द तथा स्पर्श के लिए बुद्धि का प्रयोग।
तो ये कलुषित बुद्धि, भौतिक बुद्धि तलाश कर रही है पति की, और पुरंजन जो कि जीव है, जो कि चेतना का स्रोत है, वो भी तलाश कर रहा है भौतिक संसार में रहने के लिए मैं कैसे आयोजन बनाऊं। तो इन दोनों के मिलाप से, बुद्धि और जीव के मिलाप से इंद्रियां संचालित होती हैं और अनेक अनेक इच्छाएं पूरी करने के लिए जीव भौतिक संसार में प्रयास करता है। इसमें जो सर्प है वो प्राण है, जो शरीर को चलायमान रखते हैं। अगर ये सर्प नहीं रहेगा तो कोई भी इस इस शहर के ऊपर आक्रमण कर सकता है, जो कि आगे होगा, हम लोग देखेंगे। सुनासाम सुदतिम बालम सुख सुकपोलाम वराननाम समविन्यस्त कर्णाभ्याम बिभृतिम कुंडलश्रियम। रेखा माता जी।
उस स्त्री के नाक, दांत तथा मस्तक सभी अतीव सुंदर थे। उसके कान भी समान रूप से सुंदर थे और चमचमाते कुंडलों से सुशोभित थे।
हम्म
तात्पर्य पढ़ो।
हाँ पढ़िए।
बुद्धि का शरीर इंद्रिय तृप्ति की वस्तु को भोगता है जो उसे ऊपर से ढके हैं, यथा गंध, दृष्टि तथा ध्वनि। सुनासाम शब्द गंध के द्वारा ज्ञान प्राप्त करने की इंद्रियों को सूचित करता है। इसी प्रकार स्वाद के द्वारा ज्ञान प्राप्त करने का यंत्र मुक्त है, क्योंकि किसी वस्तु को चबाकर तथा जीभ से स्पर्श करके उसका स्वाद जाना जा सकता है। सुकोलाम सुंदर मस्तक उस विमल मस्तिष्क या मन का सूचक है जो वस्तुओं को उसी रूप में जानने में समर्थ है। बुद्धि द्वारा सारी वस्तुएं व्यवस्थित की जा सकती हैं। दोनों कानों में पहने गए कुंडल बुद्धि को की ही करामात है। इसी प्रकार यहाँ पर ज्ञान प्राप्त करने की विधियों का वर्णन अलंकृत ढंग से प्रस्तुत किया गया है। हरे कृष्ण।
तो जो सुंदर इनके लक्षण बताए जा रहे हैं कि नाक सुंदर है, दांत सुंदर है, मस्तक सुंदर है और कान भी सुंदर हैं, चमचमाते कुंडल भी हैं, ये सब बता रहे हैं कि कैसे भौतिक जो बुद्धि है वो इंद्रिय तृप्ति करने में निपुण रहती है। उसको पता है कैसे मुझे इंद्रियों से ज्यादा से ज्यादा भोग करना है। तो इस प्रकार से ये युवती एकदम निपुण है, ये भौतिक क्षेत्र में।
पिशंगानीवं सुश्रोणिं शय-, शयामां कनकमेखलां पद्भ्यां क्वर्णभयां चलन्तीं नूपुरै देवतामिव। दीप्ति माता जी।
उस स्त्री की कमर तथा नितंब अत्यंत सुंदर थे। वह पीली साड़ी और सुनहरी करधनी पहने थी। चलते समय उसके नुपुर खनक रहे थे। वह ऐसी प्रतीत हो रही थी मानो स्वर्ग की निवासिनी हो। तात्पर्य पढ़ो प्रभु जी।
हम्म, पढ़िए।
इस श्लोक में उन्नत नितंबों और वाली स्त्री को जो आकर्षक साड़ी पहने हो तथा आभूषणों से सजी हो, देखकर मन में जो आह्लाद उत्पन्न होता है उसी को व्यक्त किया गया है। हरे कृष्णा।
तो ये जीव की स्थिति है। जीव भौतिक संसार में आके ये भौतिक वस्तुओं से कैसे आकर्षित होता है, मुख्यतः अपनी बुद्धि के प्रति कितना प्रेम होता है। हर व्यक्ति को लगता है कि मेरी बुद्धि सबसे श्रेष्ठ है। उसी प्रकार पुरंजन को लग रहा है ये स्त्री सबसे सुंदर है। तो ये जो स्त्री है जो पुरंजन के सामने खड़ी हुई है, भौतिक बुद्धि को संबोधित कर रही है। स्तनौ व्यंजिता केशोरौ समवृत्तौ निरन्तरौ व्रस्तान्तेन निगुणहिन्तीं विड्या गजगामिनीम। अनीता माता जी।
स्त्री अपनी साड़ी के अंचल से अपने समवर्तुल एवं सटे हुए स्तनों को ढकने का प्रयास कर रही थी। वह हाथी के समान चलती हुई लज्जावश अपने स्तनों को बारंबार ढकने का प्रयास कर रही थी। तात्पर्य।
तात्पर्य जय माता जी।
तात्पर्य। दोनों स्तन राग तथा द्वेष के प्रतीक हैं। श्रीमद् भगवद गीता में राग तथा द्वेष के लक्षणों का वर्णन हुआ है। इंद्रियस्य इंद्रियार्थे राग द्वेषो व्यवस्थितो तर्योन वशमागच्छेतो हास्य परिपंथिनो। देहधारी जीवों द्वारा इंद्रियों पदार्थों के प्रति आकर्षण तथा विकर्षण का अनुभव होता है, किंतु मनुष्य को इंद्रियों तथा इंद्रिय पदार्थों विषयों के वशीभूत नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये आत्म साक्षात्कार के मार्ग में अवरोधक है। राग तथा द्वेष के ये प्रतिनिधि आध्यात्मिक जीवन में प्रगति के लिए सर्वथा प्रतिकूल है। मनुष्य को स्त्री के स्तनों के प्रति आकृष्ट नहीं होना चाहिए। महान संत शंकराचार्य ने स्त्री के स्तनों को रक्त तथा पेशियों का समुच्चय मात्र माना है। अतः अग्रभाग के साथ के उन्नत स्तनों की मोहक शक्ति से आकृष्ट नहीं होना चाहिए। ये माया के दूत है जो पुरुषों को शिकार बनाते हैं। चूँकि स्तन समान रूप से आकर्षक होते हैं, अतः उन्हें समव्रतों कहा गया है। कामोत्तेजना वृद्ध पुरुष के भी मन में मृत्यु पर्यंत रहती है। इस उत्तेजना से मुक्ति पाने हेतु यमुनाचार्य के समान अत्युच्च आध्यात्मिक चेतना होनी आवश्यक है। उन्होंने कहा है, यदवधि मम चेत कृष्ण पादारविंदे नवन नव नवर सदा मन्युधम रत्नो मासीत तद्वधि बत नारी संगमे स्मरण माने भवती मुखविकार सुष्ठु निष्ठावनम च। चूंकि मैं श्री कृष्ण की दिव्य प्रेममयी सेवा में निरंतर मग्न रहता हूँ, जिससे मुझे नित नूतन आनंद प्राप्त होता है, अतः जब भी मैं काम विषय के आनंद के विषय में सोचता हूँ तो इस विचार पर मैं थू थू करता हूँ और मेरे होठ बुरे स्वाद से अकड़ जाते हैं। जो आध्यात्मिक रूप से आगे बढ़ा है वह मांस तथा रुधिर के लोथड़ों से जो युवा नारी के स्तन स्वरूप हैं आकृष्ट नहीं होता। निरंतर और शब्द भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि यद्यपि स्तन अलग अलग स्थान पर स्थित रहते हैं किंतु वे एक सा प्रभाव दिखाते हैं। हमें राग तथा द्वेष में कोई अंतर नहीं मानना चाहिए। जैसा कि भगवत गीता में कहा है, ये दोनों रजोगुण से उत्पन्न है। काम एष क्रोध एष रजोगुणो समुद्भव। नि निगुह निगुहंतीम ढकने का प्रयत्न करती हुई शब्द सूचित करता है कि भले ही कोई काम, क्रोध, लोभ आदि से रंजित क्यों ना हो, किंतु कृष्ण भक्ति चेतना से ये सारे परिवर्तित किए जा सकते हैं। दूसरे शब्दों में काम विषय का उपयोग श्री कृष्ण की सेवा के लिए किया जा सकता है। काम से प्रेरित सामान्य कर्मी दिन रात श्रम करता है। इसी प्रकार भक्त भी भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने हेतु अहर्निश काम कर सकता है। जिस प्रकार कर्मी काम क्रोध की तुष्टि के लिए कठिन श्रम करते हैं, भक्तों को चाहिए कि भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने हेतु उसी प्रकार कार्य करें। इसी प्रकार क्रोध का उपयोग भी भगवान श्री कृष्ण की सेवा में किया जा सकता है। उसका उपयोग अभक्त असुरों पर किया जाता है। हनुमान जी ने अपने क्रोध का ऐसा ही उपयोग किया। वे भगवान श्री रामचंद्र के महान भक्त थे। उन्होंने अभक्त असुर रावण के राज्य में अग्नि लगाकर अपने क्रोध का सदुपयोग किया। इस प्रकार काम का उपयोग भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने और क्रोध का उपयोग असुरों को दंड देने हेतु किया जा सकता है। जब इन दोनों का उपयोग भगवान श्री कृष्ण की सेवा में किया जाता है तो इनकी भौतिक महत्ता जाती रहती है और इन्हें आध्यात्मिक महत्व प्राप्त हो जाता है।
भौतिक आकर्षण के दो मुख्य बिंदु हैं, एक राग और एक द्वेष। राग मतलब आसक्ति, द्वेष मतलब विरक्ति। ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। ज्यादा किसी से घृणा करना भी आसक्ति का लक्षण है और ज्यादा आसक्ति भी घृणा का लक्षण है। ये दोनों एक दूसरे के पर्याय समान है, क्योंकि दोनों आसक्ति करते हैं। आप जिससे ज्यादा घृणा करोगे उसके बारे में भी ज्यादा ही सोचोगे, इसलिए आसक्ति है। और जिससे ज्यादा आसक्ति करोगे वो अंततः आपको दुख देगा ही, वो घृणा का कारण बनेगा। तो दोनों राग और द्वेष दोनों ही बंधन का कारण है, इसीलिए इन दोनों से भौतिक संसार शुरू होता है। यहाँ पर पुरंजन इन राग द्वेष से आकर्षित हो रहा है और अपने बद्ध जीवन को और लिप्त करता जा रहा है। तामः ललितं वीरा सर्विडा स्मित शोभनां स्निग्धेनापांग पुंखेन स्पृष्टा प्रेमोद्भ्रमद्भ्रुवा। ओजस्विनी माता जी।
वीर पुरंजन उस सुंदर रमणी की भौं भौं तथा मुख की मुस्कान से अत्यधिक आकृष्ट हुआ और उसके काम वासना रूपी तीरों से तुरंत बिंध गया। जब वह लजाती हुई हँसी तो पुरंजन को और भी सुंदर लगी। अतः वीर होते हुए भी वह उसको संबोधित करने से अपने आप को रोक न सका।
तो ब्रह्मा जी ने इसी तरह ये रचना की है कि तरुणी स्त्री में इस तरह आकर्षण होता ही है कि कोई ना कोई पुरुष उनके प्रति आकृष्ट हो और पुरुष के प्रति स्त्री आकृष्ट हो, जिससे वो लोग परिवार जीवन बना करके संसार को आगे बढ़ाएँ। तो पुरंजन अभी इस कलुषित बुद्धि से आकृष्ट हो रहा है, जो बाद में उनकी पत्नी बनने वाली। अमित प्रभु।
तात्पर्य, प्रत्येक जीव दो तरह से वीर होता है। जब वह माया का शिकार होता है तो वह भौतिक जगत में महान वीर की तरह, महान नेता, राजनीतिज्ञ, व्यापारी, उद्योगपति इत्यादि की तरह कार्य करता है और उसके वीरतापूर्ण कार्यों से सभ्यता की भौतिक प्रगति होती है। मनुष्य इंद्रियों का स्वामी गोस्वामी के रूप में भी वीर बन सकता है। भौतिक का कार्यकलाप तो झूठे वीरतापूर्ण कार्य हैं, जबकि भौतिक विषयों से इंद्रियों को मोड़ना महान वीरता है। कोई भौतिक जगत में कितना ही बड़ा वीर क्यों न हो, वह स्त्रियों के मांस तथा रक्त के पिंड रूपी स्तनों से तुरंत पराजित हो सकता है। इस संसार में भौतिक कार्यों के इतिहास में ऐसे अनेक उदाहरण हैं, जैसे रोम का वीर एंटोनी, जो क्लियो क्लियोपेत्रो की सुंदरता पर मोहित हो गया। इसी प्रकार महा, महाराष्ट्र की राजनीतिज्ञ में भारतीय वीर बाजीराव एक स्त्री का शिकार होकर पराजित हो गया। इतिहास में हमें पता चलता है कि पहले के राजनीतिज्ञ सुंदरियों को उपयोग प्रशिक्षित विष कन्या के रूप में किया करते थे। इन सुंदरियों के शरीर में जीवन के प्रारंभ से विष का टीका लगाया जाता था, जिससे वे यथा समय विष के प्रभाव से प्रतिरक्षित हो जाती थी और विष से सुरक्षित तथा स्वयं इतनी विषैली हो जाती थी कि यदि वे किसी पुरुष को चुंबन कर ले तो वह मर जाए। इन विष कन्याओं का उपयोग शत्रु को चुंबन मात्र से मारने हेतु किया जाता था। इस प्रकार मानव इतिहास में ऐसे अनेक उदाहरण मिलते हैं जब वीरों को स्त्रियों के द्वारा ही ध्वस्त किया कर दिया गया। भगवान श्री कृष्ण के अंश होने से जीव निश्चय ही महान वीर होता है, किंतु अपनी इसी एक दुर्बलता के कारण वह भौतिक शरीर के प्रति आकृष्ट हो जाता है। कृष्ण बहिर्मुखी हज्जा भोग वच्छा करे, निकटस्थ माया तारे जपाटिया धरे। प्रेम वीरतत्व में कहा गया है कि जब जीवात्मा भौतिक प्रकृति को भोगना चाहता है तो माया उस पर तुरंत झपटा मारती है। जीवात्मा को जबरदस्ती एक भौतिक इस भौतिक जगत में नहीं भेजा जाता। वह सुंदर स्त्री के आकर्षण के कारण स्वेच्छा से आता है। प्रत्येक जीव को छूट है कि वह भौतिक प्रकृति द्वारा आकृष्ट हो हो या फिर वीर की तरह आकर्षण का विरोध करे, या केवल जीव द्वारा आकर्षित हो या न न होने का प्रश्न है। माया के संपर्क में जबरदस्ती आने का प्रश्न ही नहीं उठता। जो भौतिक प्रकृति के आकर्षण का प्रतिरोध कर, करके स्थिर बन जा बन बना रहता है वह वास्तव में वीर है और गोस्वामी कहलाने पात्र है। इंद्रियों का स्वामी बने बिना कोई गोस्वामी नहीं हो सकता। जीव इस जगत में इन दोनों स्थितियों में से एक का चयन कर सकता है, चाहे तो वह इंद्रियों का दास बन सकता है अथवा उनका स्वामी बन सकता है। इंद्रियों का दास बनकर मनुष्य महान भौतिक वीर बन सकता है और इंद्रियों का स्वामी बनकर वह आध्यात्मिक वीर अथवा गोस्वामी बन सकता है। हरे कृष्ण।
तो दो विकल्प जीव के पास हैं, या तो कृष्ण के उन्मुख हो जाए या कृष्ण के बहिर्मुख हो जाए। उन्मुख मतलब कृष्ण चेतना में रहे और कृष्ण बहिर्मुख मतलब कृष्ण की विस्मृति। अब जैसे ही कृष्ण की विस्मृति होगी, माया उसको अपने अधीनस्थ कर लेगी। तो ये दो विकल्प जीव के पास रहते हैं। राग द्वेष संसार में लगाना है कि राग द्वेष कृष्ण की सेवा में लगाना है। वही वस्तुएं यदि कृष्ण की सेवा में लगे मुक्ति का कारण है, वही इंद्रियां भौतिक संसार में लगे बंधन का कारण है। अभी पूछ रहा है पुरंजन, श्लोक संख्या 26। का त्वां कं-, कंज पाला पला साक्षी कस्यासीहा कुतः सती इमाम उपपुरीं भीरो किम चिकीर्षसि संशमये। अंकित प्रभु,
हे कमल आ रही हो? तुम कौन हो और तुम किसकी पुत्री हो? तुम अत्यंत साध्वी लगती हो। यहाँ आने का तुम्हारा क्या प्रयोजन है? तुम क्या करना चाह रही हो? कृपया ये सारी बातें मुझसे कहो। हरे कृष्ण प्रभु जी।
सामान्यतः वैदिक सभ्यता में इस तरह कोई स्त्री अकेली कभी नहीं जाती है, या तो अपने पत-, पति के साथ या अविवाहित है तो भाई के साथ या पिता के साथ ही बाहर जाती है। लेकिन यहाँ पर अकेली घूम रही है, लेकिन पुरंजन की बुद्धि देखिए, उसको वो सती नारी दिख रही है, साध्वी दिख रही है। ये भौतिक आकर्षण है। भौतिक आकर्षण में सब अच्छा, आप मांस खाने वालों से पूछेंगे मांस क्यों खाते हो, वो पूरा लेक्चर दे सकते हैं कि मांस खाना क्यों अच्छा होता है। शराब पीने वाले शराब के ऊपर पूरा लेक्चर दे देंगे शराब पीना क्यों अच्छा होता है। तो ये बहुत एक जी-, जीवन का लक्षण है कि व्यक्ति अपनी इंद्रिय तृप्ति को ही सबसे बड़ा धर्म मानता है। यहाँ पर पुरंजन को ये असाध्वी स्त्री साध्वी दिख रही। तात्पर्य बसंत प्रभु।
तात्पर्य, वेदांत सूत्र की प्रथम सूक्ति है अथातो ब्रह्म जिज्ञासा। मनुष्य देह पाकर अपने आप से तथा अपनी बुद्धि से अनेक प्रश्न करने चाहिए। मनुष्य से निम्न जीवों में उनकी बुद्धि जीवन की मूल आवश्यकताओं, खाने, सोने, संभोग करने तथा स्वयं की रक्षा करने से ऊपर नहीं उठ पाती।
कुत्ते, बिल्लियां तथा बाघ भी कुछ न कुछ खाने के लिए, कहीं न कहीं सोने के लिए, अपनी रक्षा के लिए तथा सफलतापूर्वक संभोग करने के लिए प्रयत्नशील रहते हैं। किंतु मनुष्य का शरीर पाकर उसे इतना बुद्धिमान तो होना ही चाहिए कि स्वयं से यह पूछे कि मैं कौन हूँ, मैं इस संसार में क्यों आया, मेरा कर्तव्य क्या है, परम नियंता कौन है, जड़ तथा जंगम में क्या अंतर है, इत्यादि ऐसे अनेक प्रश्न हैं। जो बुद्धिमान है उसे तो प्रत्येक वस्तु के आदि स्रोत के विषय में जिज्ञासा करनी चाहिए। अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। हर जीव में कुछ न कुछ वृद्धि बुद्धि होती है, किंतु मनुष्य का रूप मिलने पर जीव को अपने आध्यात्मिक स्वरूप के विषय में जिज्ञासा करनी चाहिए। यही वास्तविक मानवीय बुद्धि है। कहा गया है कि जो केवल अपने शरीर के विषय में ही जागरूक रहता है वह पशु के तुल्य है, भले ही वह मानव देहधारी हो। श्रीमद् भगवत गीता पंद्रहवें अध्याय पंद्रहवें श्लोक में श्री कृष्ण कहते हैं, सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्टो मत्तः स्मृतिर्ज्ञानम अपोहन च अपोहनम च। मैं सबके हृदय में स्थित हूँ और मुझी से स्मृति, ज्ञान तथा स्मृति उत्पन्न होते हैं। पशु रूप में जीव ईश्वर से अपने संबंध को बिल्कुल भूला रहता है। यह अपोहनम या विस्मृति है, किंतु मनुष्य रूप में यह चेतना अधिक विकसित रहती है। अतः मनुष्य को ईश्वर के साथ अपना संबंध समझने का अवसर मिलता है। मनुष्य देह धारण करके उसे अपने बुद्धि का उपयोग ऐसे ही प्रश्न के पूछने में करना चाहिए जिस प्रकार पुरंजन जीव अज्ञात तरुणी से पूछता है कि वह कहाँ से आई है, उसका क्या काम है इत्यादि। ये आत्म तत्व के विषय में जिज्ञासाएं हैं। निष्कर्ष यह निकला कि जब तक जीव आत्म तत्व, आत्म साक्षात्कार के विषय में जिज्ञासु नहीं होता तब तक वह पशु के समान है। हरे कृष्ण।
जिज्ञासा होनी चाहिए कृष्ण के लिए, जिज्ञासा होनी चाहिए हमारे आध्यात्मिक संबंध को कैसे जागृत करें उसके लिए। लेकिन जिज्ञासा किसकी करते हैं? कैसे इंद्रिय तृप्ति बढ़े, ये जिज्ञासा हमारी होती है। हमेशा हम इसी में लगे रहते हैं, कैसे ज्यादा से ज्यादा हमारा भौतिक संसार बढ़ता रहे। तो यहाँ पर पुरंजन की जिज्ञासाएं भौतिक जिज्ञासाएं हैं। के ते अनुपथा जेते एकादश महाभटा एतावा ललना शुभ्रु कायम ते अहि पुरासरा। परमेश्वरी माता जी।
हे हे कमल नयनी, तुम्हारे साथ के ग्यारह बलिष्ठ अंगरक्षक और ये दस विशिष्ट सेवक कौन हैं? इन दस सेवकों के पीछे पीछे ये स्त्रियां कौन हैं तथा तुम्हारे आगे आगे चलने वाला यह सर्प कौन है?
तो अभी इन सब चीजों को देखकर तो डर लगना चाहिए, लेकिन पुरंजन इतना आकृष्ट हो गया इस, इस युवती के प्रति कि अभी डर नहीं लग रहा है, वो सब स्वीकार करने के लिए रेडी है। वो यदि स्त्री से विवाह करेगा तो सर्प का भी ध्यान रखेगा, वो नौकरों का भी ध्यान रखेगा और नौकरों की सैकड़ों पत्नियों का भी ध्यान रखेगा, सारा बोझ उठाने को तैयार है अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए। ऐसा नहीं है भौतिकवादी लोग आलसी होते हैं, वो भौतिक जीवन को निभाने के लिए बड़ा प्रयास करते हैं, आध्यात्मिक रूप से आलसी होते हैं। राजीव प्रभु,
मन के दस बलिष्ठ नौकर हैं, पांच कर्मेंद्रियां तथा पांच ज्ञानेंद्रियां। ये दसों मन की अधीक्षण में कार्य करते हैं। मन समेत ये दसों कुल मिलाकर ग्यारह प्रबल अंगरक्षक बनते हैं। इंद्रियों के अधीन सैकड़ों स्त्रियों को यहाँ पर ललना कहा गया है। मन बुद्धि के अधीन रहकर कार्य करता है और ये दसों इंद्रियां मन के अधीन रहती हैं और दस इंद्रियों के अधीन असंख्य इच्छाएं हैं जिनकी पूर्ति होनी है, किंतु ये सब प्राण पर आश्रित हैं, जिसे यहाँ सर्प के रूप में प्रदर्शित किया गया है। जब तक प्राण रहता है तभी तक मन कार्य करता है और मन के अधीन सारी इंद्रियां काम करती हैं और इन इंद्रियों से अनेक भौतिक इच्छाएं उत्पन्न होती हैं। वास्तव में पुरंजन नामक जीव इतने सारे तामझाम से अत्यधिक उलझन में रहता है। यह सारा तामझाम अनेक प्रकार की चिंताओं को जन्म देता है, किंतु जो व्यक्ति श्री भगवान की शरण में चला जाता है और सारा कार्य उन्हीं पर छोड़ देता है, वह ऐसी सारी चिंताओं से मुक्त हो जाता है। अतः प्रहलाद महाराज क्षणिक भौतिक जीवन को स्वीकार करने वाले व्यक्ति को भगवान की शरण ग्रहण करने और सारी चिंताओं से मुक्त होने के लिए तथा कथित जिम्मेदारियों को छोड़ देने का उपदेश देते हैं। हरे कृष्ण।
इस प्रकार अपने भौतिक संसार में इतना उलझता जाता है, इतना उलझता जाता है कि मुक्त अवस्था उसके लिए एक कल्पना मात्र रह जाती है। अभी आसक्ति के लक्षण 28वें श्लोक से और आगे बढ़ेंगे। पुरंजन उस युवती को पता नहीं कहाँ कहाँ की उपमाएं देगा, लक्ष्मी जी बताएगा, सरस्वती बताएगा, क्या क्या बताएगा, जैसे सामान्यतः लोग समझते ही हैं, उनकी इंद्रिय आकर्षण उनको सबसे अच्छी लगती है। इस प्रकार आगे हम लोग कल पाठ करेंगे। हरे कृष्ण। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, समवेत भक्तवृंद की जय।